नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तराखंड के खास बुलेटिन में। रुख करेंगे उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। संपत्ति का ब्यौरा देने के नियम को तोड़ते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सहित 44 विधायकों ने अपनी संपत्ति का ब्यौरा नहीं दिया और इसका खुलासा आरटीआई कार्यकर्ता एडवोकेट नदीम उद्दीन को सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत जानकारी लेने पर हुआ है। और वहीं सूचना के मुताबिक उत्तराखंड के इकहत्तर विधायकों में से मुख्यमंत्री सहित चवालीस विधायकों ने अपना संपत्ति विवरण ही विधानसभा को नहीं दिया। और वहीं विधानसभा के लोक सूचना अधिकारी की ओर से ये सूचना उपलब्ध कराई गई है। वहीं नियमानुसार मान्यों को विधानसभा में अपनी संपत्ति का ब्यौरा हर साल देना जरूरी होता है। और वहीं विधानसभा के लोक सूचना अधिकारी हेमचंद्र पंत ने सूचना उपलब्ध कराई है। इसके मुताबिक इस बार विधायक बनने के बाद संपत्ति विवरण न देने वाले विधायकों की सूची में चवालीस विधायकों के नाम शामिल हैं और इसमें सात मंत्रियों और नेता प्रतिपक्ष का नाम भी शामिल है। और वहीं सूची में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और मंत्री सुबोध उनियाल, अरविंद पांडे, रेखा आर्य, बंशीधर भगत, यति शर्वानंद और बिशन सिंह चौफाल के नाम भी शामिल हैं। और इसके अतिरिक्त नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह का नाम भी इसी सूची में शामिल है। और वहीं बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat ने लालकुआं सीट पर पोस्टल बैलेट को लेकर तमाम सवाल खड़े करते हुए निर्वाचन आयोग से मामले में संज्ञान लेने को कहा। और वहीं Harish Rawat का आरोप है कि आखिर कोई तो है जो लोगों को अपने मतदान के अधिकार का उपयोग करने से रोक रहा है। और वहीं एक ट्वीट के माध्यम से Harish Rawat ने कहा कि यह मामला सीधे उनकी चुनावी संभावनाओं से जुड़ा है। और उन्होंने आगे कहा कि उनकी ओर से यह मामला जिला निर्वाचन अधिकारी से लेकर सहायक निर्वाचन अधिकारी तक के संज्ञान में लाया जा चुका है। और वहीं लालकुआं विधानसभा क्षेत्र के पोस्टल बैलेट उन आवेदकों तक नहीं पहुँचे हैं जिन्होंने इसके लिए आवेदन किया। और वहीं Harish Rawat ने आगे कहा कि रुद्रपुर में दो वाहिनियां हैं और इन वाहिनियों में एक बड़ी संख्या में वोटर लालकुआं क्षेत्र में रहते हैं जो पुलिस और पीएससी में सेवारत हैं और वहीं वो अपना मतपत्र ढूँढने के लिए भटक रहे हैं। और इस बात की जानकारी खुद उन्होंने और उनके सहयोगी ने अपने अपने स्तर से संबंधित लोगों तक पहुंचा दी, लेकिन एक मार्च तक बड़ी संख्या में पीएससी और पुलिसकर्मियों के बैलेट पेपर उन तक नहीं पहुँचे थे। और ऐसे में जब मतगणना को कुछ ही दिन बाकी रह गए, ये बैलेट पेपर कब पहुंचेंगे और वो कब मतदान करेंगे। वहीं प्रदेश बीजेपी ने कहा कि पोस्टल बैलेट पर कांग्रेस चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष Harish Rawat की प्रतिक्रिया चुनाव नतीजों से पहले ही उनकी हताशा और निराशा को जाहिर कर रही। और पार्टी के प्रदेश मीडिया प्रभारी के मुताबिक Harish Rawat ने सेना के मतदान में कथित धांधली को लेकर वीडियो जारी किया था, जिसकी जांच अभी जारी है, लेकिन उनके आरोप सही साबित नहीं हो पाए।
और वहीं उत्तराखंड की पांचवीं विधानसभा का स्वरूप क्या होगा, अब बस एक हफ्ते बाद यानी कि 10 मार्च को सामने आ जाएगा। और वहीं सत्ता में वापसी की कोशिश में जुटी बीजेपी चुनाव परिणाम को लेकर गहन मंथन की मुद्रा में है। और वहीं सूत्रों के अनुसार पार्टी तीन संभावित स्थिति के अनुसार रणनीति तैयार कर रही। चुनाव परिणाम काफी कुछ बीजेपी में बदलाव की दिशा भी तय करेंगे। और वहीं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के पिछले दिनों दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से लंबी मुलाकात और अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के दिल्ली प्रवास को भी पार्टी के रणनीतिक मंथन से जोड़कर देखा जा रहा है। और साल 2017 के पिछले विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने 70 में से सत्तावन सीटों पर जीत दर्ज कर ऐतिहासिक बहुमत हासिल किया था। बीजेपी इस बार भी आश्वस्त है कि वो सुविधाजनक बहुमत पालेगी और यद्यपि पार्टी अब चुनाव परिणाम के बाद की संभावित स्थिति को लेकर मंथन में भी जुट गई है। और वहीं सूत्रों के अनुसार तीन संभावित स्थिति को लेकर पार्टी अपनी रणनीति बना रही। पहली स्थिति ये है कि आसानी से पार्टी सुविधाजनक बहुमत यानी कि 40 से अधिक सीटें जीते और वहीं दूसरी ये कि बहुमत का 36 का आंकड़ा पार्टी छू ले या फिर इसके आसपास पहुंच जाए। और वहीं तीसरी संभावित स्थिति ये कि किसी भी पार्टी को बहुमत ना मिले और वहीं त्रिशंकु विधानसभा की नौबत आने पर भारी समर्थन से सरकार बनानी पड़े। और वहीं मतगणना से दो दिन पहले यानी 8 मार्च से प्रदेश कांग्रेस कार्यालय राजीव भवन पार्टी के बड़े नेताओं से गुलजार नजर आएगा। और वहीं प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव और तीनों सह प्रभारी देहरादून पहुंचकर मतगणना के दिन पार्टी की रणनीति को अंतिम रूप देंगे। और वहीं उत्तराखंड की पांचवी विधानसभा के गठन में अब ज्यादा वक्त नहीं रह गया और 10 मार्च को मतगणना होनी है। और वहीं चुनाव परिणाम सामने आने के बाद ये भी स्पष्ट हो जाएगा कि प्रदेश में किस दल की सरकार बनेगी। और कांग्रेस चुनाव परिणाम को लेकर उत्साहित है और पार्टी को उम्मीद है कि चुनाव परिणाम उसके पक्ष में आएंगे और मतदान के बाद पार्टी की ओर से विभिन्न स्तर पर जुटाए गए फीडबैक के बाद पार्टी और उसके दिग्गज नेताओं का हौसला भी बढ़ा हुआ है। और वहीं मतदाताओं की खामोशी को पार्टी एंटी इनकम्बेंसी के तौर पर आंक रही और इसी वजह से बहुमत पाने का भरोसा जताया जा रहा है। और वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने दोहराया कि पार्टी भारी बहुमत से सरकार बनाने जा रही है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस की सरकार प्रदेश में सभी लोकतांत्रिक ताकतों को साथ लेकर चलेगी और उधर पार्टी मतगणना से पहले पूरी सावधानी बरत रही है और मतदान के बाद से ही ईवीएम की सुरक्षा के लिए कार्यकर्ताओं को अलग-अलग स्थानों पर स्ट्रांग रूम के समीप तैनात किया गया। और मतगणना से दो दिन पहले प्रदेश प्रभारी के साथ ही तीनों से प्रभारी दीपिका पांडे सिंह, राजेश धर्मानी, कुलदीप सिंह इंदौरा के देहरादून पहुंचने की सूचना है।